हेलो दोस्तों, एक और फेस पैक लेकर आप लोगों के सामने मैं हाजिर हूँ। आप लोग मेरा फेस देख ही सकते हो, मैंने बिल्कुल क्लीन फेस रखा है। अभी मैं फेस वॉश करके आपके सामने बैठी हूँ। इसमें आपको ऐड करना है रॉ मिल्क। अगर आपके पास रॉ मिल्क नहीं है तो कोई बात नहीं, आप नॉर्मल मिल्क यूज़ कीजिए। जैसे आज सुबह मैं रॉ मिल्क रखना भूल गई थी तो मैं नॉर्मल मिल्क ही यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर। इन दोनों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है, फिर पूरे फेस पे अच्छे से आपको लगा लेना है। एक फेस पैक की तरह आप इसे अच्छे से पहले लगा लीजिए, फिर आप इसे सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए अपने फेस पर मसाज कीजिए। क्योंकि मैं इसे एज अ क्लींजर मैंने ये अभी बनाया, फेस पैक नहीं बनाया, इसलिए मैं पूरे फेस पैक पर इसको लगा ले रही हूँ। फिर सर्कुलर मोशन में मैं यहाँ पर मसाज कर रही हूँ और बेसन मेरे फेस को एक्सफ्लोएट करेगा, मेरी डेड स्किन पॉल्यूशन को रिमूव करेगा और मेरी स्किन को ब्राइटनिंग करेगा। बहुत सारे बेनिफिट्स है। मैं इसे फेस पैक की तरह लगा के नहीं रखने वाली और सूखने भी नहीं देने वाली। पाँच से सात मिनट में इसकी मसाज करूँगी, then मैं अपना फेस वॉश कर लूँगी। मैं अपना फेस वॉश करके आ चुकी हूँ, वो शूट करना मेरा रह गया था, उसके लिए सॉरी। आप मेरा फेस देख सकते हो कितना ज़्यादा क्लीन हो गया। वन स्टेप से ही इतना ज़्यादा क्लीन हो गया है तो सेकंड स्टेप से कितना ज़्यादा ग्लो आ जाएगा। सेकंड स्टेप में मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ चंदन। आप कोई भी चंदन ले सकते हो, मैंने ये पूजा वाला चंदन मुझे मिला था तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ। फिर उसके साथ मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ बेसन। अब मैं उसमें ऐड करने वाली हूँ मलाई, फ्रेश मलाई, जो अपनी दूध की फ्रेश मलाई होती है ना, मैं उसे यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। और ठंडी में यूज़ करती हूँ तो मतलब मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि गर्मियाँ आ गई तो ठंडा ठंडा फेस पैक बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर जो चम्मच में बचा हुआ हनी था उसको मैं यहाँ पे खा गई, क्योंकि हनी तो फेस पे लगाओ चाहे खाओ दोनों ही अच्छा रहता है। फिर सारे इंग्रेडिएंट्स को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और अच्छे से पूरे फेस पे आपको पैक लगा लेना है। आप आंखों के पास भी इसको लगा सकते हो, बस ध्यान रहे कि आपकी आंखों में ये चला ना जाए, तो उतना थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करके रखना। और पूरे फेस पे आप इसको लगा सकते हो, कुछ भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। और अगर लगे कि आपको इरिटेशन ऐसा कुछ हो रहा है तो तुरंत रिमूव कर दे। वैसे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं तो कोई भी दिक्कत आएगी ही नहीं। इसमें मलाई ऐड की है मैंने, जो कि हमारी स्किन को स्मूथ करेगा और हमारी स्किन को ब्राइटन करेगा और बहुत ही नेचुरली, बहुत नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है और बहुत इंस्टेंट रिजल्ट आपको इसका देखने को मिलेगा। क्योंकि मैंने इसको मतलब थ्री, तीन से चार बार यूज़ किया है और तीन से चार बार के रिज़ल्ट में मैं इतनी ज़्यादा खुश हूँ ना कि मैं बता नहीं सकती, इतना अच्छा आपको रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। और जो चंदन है वो हमारे चेहरे की चमक को बरकरार रखता है, हमारे दाग धब्बों को कम करता है। इसे आप रेगुलर में लगाओगे तो आपके चेहरे पे जो भी दाग धब्बे होंगे वो बहुत ही ज़्यादा लाइट हो जाएंगे और कुछ टाइम बाद तो चले ही जाएंगे, आपका फेस एकदम ही चमकने लगेगा। इस मास्क को आपको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट रखना है। मैंने यहाँ पे आधे घंटे रखा है और आप देख सकते हो मैं रिमूव करते जा रही हूँ। वैसे आप देख सकते हो मेरे फेस पे कैसे चमक आ गई है, कितना ज़्यादा मेरा फेस चमकने लगा है। मतलब मैं देखते ही इतनी ज़्यादा खुश हो गई थी ना। नेचुरल इंग्रेडिएंट्स इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करती, हमेशा सोचती थी कि करूँगी करूँगी, आज नहीं कल से करूँगी, पर जब से मैंने इसको अप्लाई करना शुरू किया है मेरा फेस मुझे वाकई बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगा है। इतने अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं, इसे हर एक से दूसरे दिन में कर ही लेती हूँ, इतना अच्छा मुझे इसका रिजल्ट देखने को मिला है। इस पर कितनी ज़्यादा चमक आ गई है।
स्पून से आपको इसको रिमूव कर लेना है। अगर आपके पास टाइम है तो इसको आधे घंटे तक रखिए, इसका रिजल्ट और ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, नहीं तो पंद्रह से बीस मिनट भी काफ़ी रहती है। पहले दो से तीन बार आप इस मास्क को लगा के देखिए, मैं श्योर हूँ कि आपको दो से तीन बार में ही रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। आप पहले लगाइए, फिर मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको रिजल्ट मिला या नहीं। वैसे मैं श्योर हूँ कि आपको रिजल्ट ज़रूर से देखने को मिलेगा। आप ये वीडियो देखेंगे ना तो रिग्रेट नहीं करेंगे। फिर मैं यहाँ पे एक गीले रुमाल से अपने फेस को वाइप ऑफ कर ले रही हूँ। अच्छे से कर लीजिएगा आप। आपके पास माइक्रोफाइबर टावल हो या फिर हैंकी हो तो वो ज़्यादा अच्छा है, बट मेरे पास नहीं था तो मैंने नॉर्मल रुमाल ही यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर। और अच्छे से अपने फेस को पहले क्लीन कर लीजिए। आप देख पा रहे हो कि, कि मैं हर चीज़ यहाँ पे सर्कुलर मोशन में कर रही हूँ। मैं अपना फेस क्लीन भी रुमाल से जो फेस क्लीन कर रही हूँ वो भी मैं सर्कुलर मोशन में कर रही हूँ, क्योंकि मेरी डेड स्किन अगर कहीं भी थोड़ी सी भी रह गई हो तो वो साथ के साथ निकल जाए और जो मेरा मास्क है वो भी अच्छे से रिमूव हो जाए। सर्कुलर मोशन में आप करोगे तो और अच्छे से वाइप ऑफ हो जाएगा आपका मास्क। आप देख पा रहे होंगे मैंने पूरा फेस अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब मैं अपना फेस यहाँ पे पानी से फेस वॉश कर लूँगी अच्छे से। मैं अपना फेस वॉश करके आ चुकी हूँ और आप देख सकते हो मेरा फेस कितना ज़्यादा चमक रहा है, मेरे, मेरी स्किन पे कितना ज़्यादा ग्लो आ गया है। मतलब मुझे अपनी स्किन पे विश्वास नहीं हो रहा था क्योंकि मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा ब्राउन स्पॉट्स हैं और मेरी स्किन ऑयली है, मेरा फेस ऑयली है, मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा open pores है, पर मेरे open pores देखिए कितने मिनिमाइज हो गए और मेरे लिप कॉर्नर्स काफ़ी डार्क रहते हैं, वो भी कितने ज़्यादा लाइटन हो गए। वाला एरिया देख रहे हो ना, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्राउन स्पॉट्स थे मेरे पिंपल्स के, जो कि कितने ज़्यादा लाइट हो गए। Face Mask को मैं हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड दूंगी। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।